अब कुछ पैटर्न हमें प्रिंट करने हैं, तो उसके लिए सबसे पहले हमें ये सोचना है कि कितने नंबर ऑफ़ रोज़ कितने हैं और नंबर ऑफ़ कॉलम्स कितने हैं। तो एक बार ये हमें पता चल गया तो बाकी हमें जो इंटरनली क्या करना है वो बाद में डिसाइड करेंगे। अभी बस इसमें हमें ये देखना है कि फाइव रोज़ है और फाइव कॉलम है, बाकी अंदर क्या प्रिंट हो रहा है वो बाद की बात है। तो सबसे पहले हम क्या देखते हैं, एक सिंपल सा बस एक मतलब लूप लिखेंगे, nested loop, और उसके थ्रू ये सारा हम कर सकते हैं। तो बाकी आप खुद से कर सकते हो, बस मैं for loop लिख रहा हूँ। आई यहाँ से मैं वन से स्टार्ट कर रहा हूँ, I less than equal to five and I plus plus, then for j से स्टार्ट किया one, j less than equal to five, j plus plus, और यहाँ पे मैंने j का ये हो गया, और यहाँ पे क्या होगा print f okay comma, then ये क्लोज, ये क्लोज हो गया। इसके थ्रू हम ये सारे पैटर्न प्रिंट कर सकते हैं। अब यहाँ पे क्या है कि ये I one से स्टार्ट हो रहा है और लेस देन फाइव, यानी कि फाइव मतलब रोज़ के लिए हो गया, आउटर हो गया रोज़। यहाँ पे क्या है कि एक से स्टार्ट हो गया फाइव टाइम्स तक जा रहा है। यहाँ पे क्या है कि वन है, तो जब ये वन रहेगा तो ये कंडीशन यहाँ पे चेक हुई, ट्रू हुई, तो इसके अंदर आएगा। इसके अंदर आने के बाद फिर से ये कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, one to five, one to five जा रहा है पाँच बार। ये पाँच बार जब ये एग्जीक्यूट हो रहा है, मतलब ये एक बार एग्जीक्यूट ट्रू होने पे इसके अंदर आया, और ये जब इसके अंदर आया तो ये वन से लेके फाइव टाइम्स चल रहा है, ये एक बार चल रहा है तो ये जो लूप है फाइव टाइम्स एग्जीक्यूट हो रहा है। और उसके बाद हम यहाँ पे प्रिंट कर रहे हैं, और ये जैसे ही यहाँ से बाहर आएगा फिर यहाँ पे जाएगा, फिर ये दूसरी बार कंडीशन चेक करेगा, दूसरी बार किया, फिर एक बार अगर ट्रू हुई तो फिर ये फाइव टाइम्स एग्जीक्यूट होगा। तो अब ये हमें क्या प्रिंट करना है, स्टार। तो सिंपली हम इसमें स्टार लिख देंगे। तो अब ये क्या होगा, यहाँ पे I one रहा, यहाँ पे जे आया, इसके अंदर जे वन है, वन टू फाइव, तो ये फाइव टाइम्स स्टार प्रिंट किया, फिर यहाँ पे जाएगा टू हुआ। तो अब क्या है कि जैसे यहाँ से ये बाहर जा रहा है, यानी कि फाइव टाइम्स प्रिंट करके, तो न्यू लाइन आ जाना चाहिए। तो उसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, प्रिंट एफ जो है, और यहाँ पे हमने क्या किया, एक न्यू लाइन प्रिंट कर दिया, हो गया। <clears throat> वैसे ये जो ब्रेसेज है हम इसको अवॉइड कर सकते हैं। इस for loop का हमारा दो पार्ट है, एक ये वाला एक ये, ये वाला, लेकिन इसके लिए बस एक ही है ये वाला, तो इसलिए हम ये ब्रेसेज रिमूव कर सकते हैं। तो इसका अगर फाइनल में देखूं तो बस इजी के लिए लिख सकते हैं I less than equal to five I plus plus j less than equal to five and then j plus plus और इसको हम अवॉइड कर सकते हैं प्रिंट एफ और यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा? प्रिंट एफ स्लैश एन और ये क्लोज। तो यहाँ पे हमने क्या किया, प्रिंट कर दिया स्टार, तो ये प्रिंट होगा फाइव टाइम्स, फिर नेक्स्ट टाइम आएगा फिर प्रिंट फाइव टाइम्स, इसी तरीके से ये स्टार हमने प्रिंट कर दिया। तो अब क्या है कि एक और बात यहाँ पे हम ड्राई रन एक बार करके देखते हैं। आई जे, यानी कि आई जब वन आई जब वन रहा तो कंडीशन ट्रू हुई। ट्रू होने के बाद क्या हुआ, ये जे के अंदर आया। जे कहाँ से जा रहा है, वन से, one two three four five. फिर ये जैसे फॉल्स हुआ तो क्या हुआ, नया लाइन आ रहा है, यहाँ पे न्यू लाइन आ गया, न्यू लाइन, और दोबारा से कंट्रोल यहाँ पे गया और आई टू हो गया। टू होने के बाद फिर ये one two three four five इसी तरह से ये फाइव टाइम्स तक जाएगा। तो ये हमने फाइव टाइम्स कर दिया, तो यानी कि अब हमें क्या प्रिंट करना है कि वन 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 वन, तो यहाँ सिंपली जो है प्रिंटफ की जगह पे परसेंट डी कर दिया और हमने आई प्रिंट कर दिया। ये आई प्रिंट करने पे हमारा ये प्रिंट हो जाएगा। अब क्या है कि हर एक इंटरनली लूप में वन से वन टू फाइव, यानी वन टू फाइव कौन जा रहा है, जे जा रहा है, clear, one two five J जा रहा है। प्रीवियस वाले में क्या था कि वन हमारा फाइव टाइम्स तो जा रहा था, लेकिन वो एक कांस्टेंट था, यहाँ पे जो वन था यहाँ पे ये कांस्टेंट था और फाइव टाइम्स चल रहा था, तो इसलिए आई प्रिंट हमने यहाँ पे कराया, तो इसलिए फाइव टाइम्स आई प्रिंट हो गया। अब क्या है कि हमारा जे वन टू फाइव जा रहा है, तो इसलिए इसलिए हमने जे प्रिंट करा दिया, तो ये प्रिंट हो जाएगा। यहाँ पे परसेंट डी की जगह अगर जे कर दिया तो ये प्रिंट हो जाएगा। उसके बाद क्या है, five four three two one, ये जो है थोड़ा सा उल्टा है। यहाँ पे एक ये तो इसी पे हम कर सकते हैं, जैसे क्या है कि five four three two one, तो इसको अगर जो लूप है हमने इसको फाइव से करके और यहाँ पे वन कर दिया, five j is equal to five, j is greater than equal to one और जे माइनस माइनस, और इस पे अगर हमने जे प्रिंट करा दिया तो ये प्रिंट हो जाएगा। अब ये प्रिंट करना है तो यहाँ पे क्या है कि five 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 four four four, तो यहाँ पे एक ये हम लूप स्टार्ट जो करेंगे फाइव से करेंगे और आई जो है ये क्या हो जाएगा, greater than equal to one और आई माइनस माइनस, फिर फॉर, और ये जे कैसे भी हम कर सकते हैं, j is equal to one, j less than equal to five और जे प्लस प्लस, और यहाँ पे हम जे नहीं, यहाँ पे हमने आई प्रिंट करा दिया तो ये प्रिंट हो जाएगा। मतलब यहाँ प्रिंट एफ भी एक रहेगा, प्रिंट एफ ये न्यू लाइन। अब क्या है कि ये जैसे मैंने बताया तो आपको हो सकता है बहुत सारी इसमें कन्फ्यूजन हो गई, तो मैं बस यही बताऊंगा कि इसमें टेंशन लेने वाली बात नहीं है। आप इसको जाओ और प्रोग्राम को लिखो और इसके वेरिएबल चेंज करके देखो और फिर सोचो कि ये कैसे वर्क करता है, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि इसमें कुछ समझाने वाली बात है। जो भी समझाना था मैंने फॉर लूप में ऑलरेडी समझा रखा है। ये तो बस पैटर्न है, हमारे लॉजिकल थिंकिंग है कि हमें किस तरीके से प्रिंट करना है। बस मैंने ये हिंट दे दिया कि आपको ऐसे करना है, तो आप खुद से इसको प्रैक्टिस करो तो ज़्यादा बेटर हो जाएगा। वैसे इससे रिलेटेड और भी एक दो पैटर्न है जो कि हम प्रिंट करेंगे नेक्स्ट प्रोग्राम में।